21 सदी में दुनिया एडवांस लेवल पर पहुँच चुकी है और इस दुनिया की नई क्रांती है AI तो जमाना AI का है यानि Artificial Intelligence का इसलिए जब बच्चों के भविश्य की बात होती है तो अच्छे शिक्षकों की बात होती है जो बच्चों को समझने से लेकर शिक्षा देने तक सर्वगोन संपन हो तो आईए यही क्रांती हुई है भारत में पहली AI शिक्षक लॉंच हो गई है वो भी केरल में और आपको बता दें यह जो तस्वीरे आप देख रहे हैं इस टीचर को आप देख रहे हैं इसने लाल नी साड़ी पहनी हुई है और इनका नाम आईरिस है बिल्कुल रियल शिक्षक के तौर पर यह लग रही है बच्चों से हाथ मिला रही है बच्चों को पढ़ा रही है आईरिस अलग-अलग विश्यों के जटल से जटल प्रशनों के उत्तर दे सकती है परस्नल वोइस को पढ़ा सकती है यह AI टीचर तीन भाषाओं की जानकारी इन टीचर के पास है अंग्रेजी, हिंदी और मल्यालम यह जानती है रोबोट गलत कॉंटेंट को ब्लॉक करने की शमता भी AI टीचर में है 20 से जादा भाषा डेवलप करने की तयारी भी अब चल रही है एक बड़ कि हर चात्र की ज़रूरतों को देखते हुए AI टीचर को बनाये गया है मंच से AI टीचर ने भाषन भी दिया चात्रों के पास जाकर उन्होंने मुलाकात की हाथ मिलाया चात्रों से AI टीचर बनाने वाली कमपणी ने दरसल यह दावा किया है कि शिक्षा के शेत्र में यह सभ टिंकरिंग लाब परियोजना का हिस्सा भी है जो 2021 नीती आयोग को की पहल के मुताबिक आगे बढ़ा है इसे स्कूलों में पढ़ाई से लेकर एक्स्ट्रा करिकुलर आक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा इंस्टिग्राम पर जब मेकलाब्स कंपनी ने इसे लॉंच किया तो उनकी तरफ से ये बताया गया कि ये रोबोटिक्स और जेनरेटिव एई का एक कॉम्बिनेशन है इस रोबोट में एक इंटेल प्रोसेसर लगा हुआ है और एक को प्रोसेसर लगा है जो कई तरह के संभालेगा एक साथ और इसके जरी ही रोबोट सारे काम परफॉर्म कर पाएगा